हेलो <clears throat> हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आ, मैं हूँ Ravi और आज HP gk के जो हिमाचल प्रदेश जनरल नॉलेज के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनकी मैं मैंने एक सीरीज़ चला रखी है कि जिसमें कुछ एक इंपॉर्टेंट जो सिलेक्टिव क्वेश्चंस हैं उनको मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। रिसेंटली मैंने काफ़ी क्वेश्चंस देखे थे जो भी आपके एग्ज़ाम होते हैं H P S S C के, एस एस बी के और H P P S C के, तो क्लरिकल के या अदर से पटवारी के एग्ज़ाम जो भी थे दोस्तों, तो मैंने काफ़ी एग्ज़ाम के क्वेश्चन पेपर देख रहा था, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने ये कुछ एक सिलेक्टिव क्वेश्चन देखे जो कि बार बार क्वेश्चन में पूछे, पेपर्स एग्ज़ाम में जो पूछे जाते हैं आपसे। तो दोस्तों कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आजकल एक एक मार्क्स जो आपके रहते हैं मार्क्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, तो इसीलिए तो ये सिलेक्टिव वीडियोस, सिलेक्टिव क्वेश्चंस की कुछ एक वीडियो है दोस्तों। तो I hope आप सबको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं आज की वीडियो का कि संजय विद्युत परियोजना का अन्य नाम क्या है, यानी इसका वास्तविक नाम क्या है। तो दोस्तों ये आपका है भावा परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हिमाचल की कौन सी विद्युत परियोजना है जो पूरी तरह से अंडरग्राउंड यानी कि भूमिगत है। तो दोस्तों ये आपकी भावा परियोजना है जो पूरी तरह से अंडरग्राउंड बनी हुई है। तो दोस्तों इसका अपना ही काफ़ी ज़्यादा महत्व है। और ये इसके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि चमेरा हाइडल प्रोजेक्ट यानी कि विद्युत परियोजना किस ज़िले में स्थित है। तो दोस्तों ये आपका चंबा में ये प्रोजेक्ट बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि भाखड़ा बांध का निर्माण किस वर्ष पूरा हुआ था। तो दोस्तों ये आपका उन्नीस सौ तिरसठ में पूरा हुआ था। तो दोस्तों इस भाखड़ा बांध का निर्माण 1948 में शुरू भी हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, और दोस्तों ये खास बात ये है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना में ही भाखड़ा बांध का कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि आंध्रा जल विद्युत परियोजना कहाँ पर और किस नदी पर बनी हुई है। तो दोस्तों ये आपकी आंध्रा नदी पर बनी हुई है जो कि रोहड़ू शिमला में स्थित है। और हिमाचल में भगवान शिव की दोस्तों एक इक्यासी फीट की एक ऊंची मूर्ति बनी हुई एक मंदिर में। तो दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये आपका कोटला कलान जगह है जहाँ पर भगवान की, भगवान शिव की इक्यासी फीट ऊंची मूर्ति बनी हुई है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि कुटलैहड़ किला किस ज़िले में स्थित है। तो दोस्तों ये है आपका कुटलैहड़ किला किस ज़िले में स्थित है। दोस्तों इसका अन्य नाम जो है वो सोलह सिंगी किला भी इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि इको टूरिज्म पॉलिसी हाल ही में इसको पुनः संशोधित यानी कि अमेंडमेंट पुनः किया गया है। तो दोस्तों ये कब किया गया था? तो दोस्तों ये है 2017 में।
दोस्तों हिमाचल में जो भी एरियाज़ हैं, जो क्षेत्र हैं, उनको टूरिज़्म के अकॉर्डिंग एक पॉलिसी के अनुसार अलग अलग क्षेत्र में डिवाइड किया हुआ है। तो उसी के तहत काजा और कल्पा जो है दोस्तों ये कौन से क्षेत्र में आते हैं? तो दोस्तों ये ट्राइबल सर्किट में आते हैं। तो according to HP tourism policy उसके अकॉर्डिंग उन्होंने हिमाचल को अलग अलग क्षेत्रों में डिवाइड किया हुआ जैसे ट्राइबल सर्किट है, आपका सतलुज सर्किट है और आपका ब्यास सर्किट है। इसलिए ये अलग अलग क्षेत्र हैं दोस्तों। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि डुंगरी जो कुल्लू में जो मंदिर है दोस्तों मनाली में तो दोस्तों ये कौन सी देवी को समर्पित है? तो दोस्तों ये आपका हिडिम्बा देवी को समर्पित है। तो दोस्तों ये मनाली में है और ये काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस टेंपल भी है और यहाँ पे काफ़ी बड़ा मेला भी लगता है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि मनु महाराज जी जो है इनका प्राचीन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है आपका मनाली में। तो वहीं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि गुरु घंटाल यानी कि दोस्तों ये गोम्पा कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये लाहौल में है। तो दोस्तों काफ़ी बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि गुरु घंटाल से आप क्या समझते हैं या गुरु घंटाल क्या है? तो दोस्तों ये आपका लाहौल में एक गोम्पा है। जो बुद्धिज़्म लोग होते हैं, जो बुद्ध धर्म को मानने वाले हैं, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है ये जगह। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि लाहौल का द्वार किसे कहा जाता है? गेटवे ऑफ़ लाहौल। तो दोस्तों ये आपका खोखसर में है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि यूनामसो झील कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है आपकी लाहौल स्पीति में। और दोस्तों लाहौल स्पीति में दोस्तों दो अन्य झील भी हैं जो काफ़ी प्रमुख हैं, जैसे सूरज ताल और चंद्रताल भी। हमने शायद लास्ट वीडियो में देखी भी है दोस्तों ये आ, क्या क्या इनका आंसर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि फ़ेमस की मोनेस्ट्री यानी कि जो काफ़ी लोकप्रिय की मोनेस्ट्री है वो कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये आपकी स्पीति में है, स्पीति वैली में। और दोस्तों चंद्रताल झील किस ज़िले में और कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये आपकी स्पीति वैली में, लाहौल स्पीति में है। और दोस्तों हिमाचल की अजंता कहाँ पर स्थित है? यानी कि इसे हिमाचल में, हिमाचल की अजंता का दर्जा दिया गया। तो दोस्तों ये आपका ताबो मठ को दिया गया है और ये आपका स्पीति घाटी में स्थित है। किब्बर गांव दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये आपका काजा में स्थित है। काजा आपका लाहौल स्पीति में पड़ता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि बीड़ बिलिंग जो है ये जगह किस बात के लिए प्रसिद्ध है? तो बीड़ बिलिंग आपकी पैराग्लाइडिंग के लिए काफ़ी फेमस है। और दोस्तों यहाँ पे पैराग्लाइडिंग काफ़ी होती है और काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि प्रसिद्ध जो फेमस पंचवक्त्रा मंदिर है वो आपका कहाँ पर स्थित है, यानी किस ज़िले में है? तो दोस्तों ये आपका मंडी ज़िला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कुंजुम दर्रा किस घाटी में स्थित है? कुंजुम दर्रा आपका दोस्तों स्पीति घाटी में है, जो कि लाहौल स्पीति में पड़ता है।
और दोस्तों सुकेती फॉसिल पार्क ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये सुकेती फॉसिल पार्क आपका सिरमौर में स्थित है। और दोस्तों ये थे आज के कुछ एक इम्पोर्टेंट जो ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन थे। आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो ये आप लाइक कमेंट शेयर भी करिएगा दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। बाकी दोस्तों जो भी आपके वीडियो से रिलेटेड जो भी आपके सजेशन या क्वेरीज हैं जो भी रहते हैं डाउट्स, तो कृपया मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो हम नेक्स्ट वीडियो में उनको दूर उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। बाकी दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।